ब्रेक बैस स्वागत है आपका ये चलते अगले खबर की और एक पार फिर से सर्दी का सितम एहरी वाल पर छागया है घने कौरे के चलते सटकों पर वहां रेंगते नजर आ रहे हैं सर्दी से पसने के लिए लोग आग का सहाला ले रहे हैं लोगों का कहना है कि सर्दी बहुत ज्यादा है लेकिन उन्हें मजबूरी में घरों से बहार निकलना पड़ रहा है पिछले कई दिनों से पहड़ों में हो रहे ही बर्फवारी के चलते हड़कम देने वाली सर्दी से लोगों का जीना मुश्किल हो गया है रिवाडी में आज कहरे के चलते रफ्तार पर भी ब्रेक लग गया है हम मजबूर आजी में यहां पर खड़े हुआ है और ताप रहे हैं और आठ हमाईगे जब भी ठंड बहुत तेज पड़ पड़ी है साव इतनी ठंड पड़ी है कि कुछ दिखाई नहीं दे रहा हमको और हम आँ चड़ा के बैठ दे मजबूर आजमी हम मजबूर आजमी हम थोड़ी आख बाल यहां में सिर्ण लग रहे है